Hello everyone, so let's start our topic. Hope आपने इससे पहले के लेक्चर्स अच्छी तरह देख लिए होंगे, जिसमें हमने डुअल गवर्नमेंट सिस्टम पढ़ा था, सब्सिडरी अलायंस पढ़ लिया था, हमने बैटल्स कर चुके हैं, हम एडवेंट ऑफ यूरोपियंस कर चुके हैं एंड उसके अलावा हम अब इसको कंटिन्यू करने जा रहे हैं Governor General of Bengal से। चलिए लेट्स स्टार्ट कीजिए। सबसे पहले क्या लिखा है, Governor General of Bengal. देखिए अभी भी ये लोग बंगाल के पीछे ही पड़े हुए हैं, ट्रेड करके इनको शांति नहीं मिली, इनको यहाँ पे डुअल गवर्नमेंट ला के शांति नहीं मिली। अब ये चाहते हैं कि हम यहाँ पे ज्यादा बड़ी प्रोविंस जो है इस्टेब्लिश कर ले बंगाल में। चलिए देख लेते हैं ये रहता कब से है, तो 1773 से आपके 1833 तक रहता है। 1773 में लेके आते हैं ब्रिटिशर्स रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है, जिसके तहत आपका Governor General of Bengal एक पोस्ट स्टैब्लिश होती है। बहुत सारी अदर चीजें हैं इसमें, वो हम साथ के साथ डिस्कस करेंगे। फिर 1833 में आता है आपका charter act, right. It means जो भी अब आपको पोस्ट बनती दिखेगी वो किसी ना किसी एक्ट के थ्रू बनती दिखेगी। रेगुलेटिंग एक्ट के अंदर क्या कर दिया गया, Governor General of Bengal की पोस्ट बना दी गई, ठीक है। अब चार्टर एक्ट के अंदर क्या होता है कि यही Governor General of Bengal जो है ना, Governor General of India बना दिया जाता है। तो हम 1833 के बाद पता है क्या पढ़ते हैं, Governor General of India पढ़ते हैं। फिर बंगाल की जो सीरीज है वो कहीं ना कहीं आपकी खत्म हो जाती है, राइट। यही बात यहाँ लिखी गई है कि होता क्या है, ईस्ट इंडिया कंपनी जो है जब इंडिया आती है तो वो बंगाल पे कंट्रोल ले लेती है। देखिए मैं इस बात को वापस से समझा देती हूँ, वो बंगाल पे कंट्रोल क्यों लेती है। टू बैटल्स हुई थी, प्लासी एंड आपके बक्सर। अब चाहे प्लासी की बात कर लूं मैं, चाहे मैं बक्सर की बात कर लूं, दोनों ही बैटल्स कैसी थी, ऐसी थी जिसमें ब्रिटिशर्स ने अपनी सुपीरियॉरिटी शो करी। चाहे उन्होंने लड़के शुरू शो करी या फिर उन्होंने स्ट्रैटेजी पॉइंट ऑफ व्यू से शो करी, दोनों ही तरीकों से दे देमसेल्फ प्रूव, उन्होंने अपने आप को प्रूव किया कि हाँ हम कहीं ना कहीं क्या है, सुपीरियर है। जिसकी वजह से होता क्या है, दोनों ही बैटल में जो शाइन करते हैं, जिनका नाम रॉबर्ट क्लाइव होता है, उनको ये बोल देते हैं कि अब आप ना गवर्नर बन जाओ बंगाल के, अब और तो कुछ आपकी लाइफ में बचा नहीं है, तो अब गवर्नर बन जाओ। इन्हीं गवर्नर ऑफ बंगाल को Governor General of Bengal बनाया जाता है थ्रू दिस एक्ट, जिसको हम बोलते हैं रेगुलेटिंग एक्ट 1773। अब रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में पोस्ट को अपग्रेड करने के अलावा भी और चीजें की गई थी, जैसे कि यहाँ पे कहा था कि अब हम क्या सेटअप कर लेंगे, आपकी पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है उसको सेटअप किया जाएगा। और इसके साथ साथ आपका सुप्रीम कोर्ट भी भैया बनाया जाएगा। कहाँ पे बनाया जाएगा? तो भाई इंडिया में बनाया जाएगा। इट मीन्स कहीं ना कहीं अब जो ब्रिटिशर्स है वो ट्रेड से निकल कर अपना एक तरीके से प्रॉपर सेटलमेंट बना, सेटलमेंट बनाने की सोच रहे थे। वाई सो? देखिए पार्लियामेंट्री सिस्टम का मतलब क्या होता है कि लोकसभा होगी, राज्यसभा होगी, एक गवर्नमेंट होगी, और गवर्नमेंट तो उसी की जगह की होती है ना जहां पे उनको रूल करना है, क्योंकि गवर्नमेंट का काम क्या है, एक तरीके से रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाओ, ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाओ जो आपके सिटीजन हैं उनकी लाइफ को ईज कर सके। ठीक है, it means they wanted to establish their government, which, uh, indirectly indicate that they wanted to get settled in India like on permanent basis. Okay, चलिए फिर सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट मतलब यानी उनको अब अपना जुडिशियल, यानी जो जुडिशियल, अ, एक ब्रैकेट होता है उसमें भी वो चाहते थे कि वो ही सुपीरियर रहे, कि वो कोर्ट एस्टैब्लिश कर देंगे तो उस कोर्ट में बैठेगा कौन भाई, ब्रिटिशर्स जज ही तो बैठेंगे ना आपके, ब्रिटिशर जज ही तो बैठेंगे, राइट। जब ब्रिटिशर जज बैठेंगे तो वही जज न्याय देंगे, न्याय देंगे तो मैक्सिमम न्याय तो भाई देखो बायसनेस के वजह से ब्रिटिशर्स के ही, अ, हित में जाने वाला था, राइट। तो यही रेगुलेटिंग एक्ट के अंदर क्या कर दिया गया था आपका, ये गवर्नर ऑफ बंगाल की पोस्ट को Governor General of Bengal की पोस्ट जो है कन्वर्ट कर दिया गया था। उसके साथ साथ यहाँ पे पार्लियामेंट्री सिस्टम के बारे में आया, उसके बाद यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के बारे में हमें बात करने को मिलती है, राइट। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं क्या लिखा है। Other presidencies Bombay, Madras had their own governor. जब तक ये आपका रेगुलेटिंग एक्ट नहीं आया था तब तक बंगाल के अगर अलग गवर्नर थे, दैट इज क्लाइव, देन फिर बॉम्बे के अलग थे, ठीक है, अ, मद्रास के क्या थे आपके अलग थे। चलिए जैसे ही आपके रेगुलेटिंग एक्ट आ जाता है तो हमें क्या देखने को मिलता है, रेगुलेटिंग एक्ट के अंदर आते हैं हमारे Governor General of Bengal, और first Governor General of Bengal कौन बनते हैं, वॉरेन हेस्टिंग बनते हैं। अब एक चीज याद रखिएगा, Warren Hasting was your last governor of Bengal. ये क्या थे आपके, लास्ट गवर्नर ऑफ बंगाल थे, तभी तो एकदम से ये क्या बन गए आपके first Governor General of Bengal बन गए। He was your last governor, governor of Bengal. जैसे ही रेगुलेटिंग एक्ट आया वो क्या बन गए आपके first Governor General of Bengal जो है बन गए। इस एक्ट में इन, अ, सुप्रीम कोर्ट, पार्लियामेंट्री सिस्टम और पोस्ट अपडेट के अलावा भी एक बात कही गई थी कि देखिए अब ये जो बॉम्बे है और ये जो आपका मद्रास है ये किसके अंडर आएगा, तो ये Governor General of Bengal के अंडर ही आएगा। ठीक है, पहले तो यहाँ पे अलग-अलग गवर्नर थे, पहले तो हमने तीन लोगों को रख रखा था तीन अलग-अलग जगह देखने के लिए। अब हम क्या करते हैं, एक ही इंसान को रख रहे हैं, ठीक है, जो क्या करेगा तीनों जगह को देखेगा।
ऑब्वियस सी बात है, एक इंसान तीन जगह सुपीरियॉरिटी, तभी तो पोस्ट बढ़ा दी, गवर्नर जनरल कर दिया, है ना। पहले तो सिर्फ गवर्नर था, गवर्नर माने individual individual, right. Governor general माने एक पर्सन मल्टीपल प्लेसेस को क्या कर रहा है, एडमिनिस्ट्रेट कर रहा है, वहां के जुडिशियल, अ, भी देख रहा है, आपके सिविल केसेस भी देख रहा है, क्रिमिनल केसेस, सब कुछ जो है वो ये लोग देख रहे हैं, ठीक है। चलिए, जब हम आपके, अ, क्या क्या बात करते हैं, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की जर्नी पे जाते हैं तो हमें एक नहीं बहुत सारे मिलते हैं, ठीक है। और बहुत बार क्वेश्चन ऐसे फॉर्म होते हैं कि हमें ना उनको सीक्वेंस में अरेंज करना होता है, and you know it's really tough कि उनको आप, अ, सीक्वेंस में अरेंज करो ऐसे क्रैम करके। सो इट्स बेटर, यहाँ पे एक छोटी सी ट्रिक बनाई गई है, अगर आपको ये ट्रिक सूटेबल लगती है तो आप इसको यूज कर सकते हैं, एल्स आप इसको अपने तरीके से भी मोल्ड करके यूज कर सकते हैं, whatever you feel better. और अगर आपको डायरेक्टली याद करने से याद हो रहा है तो ये तो और भी अच्छी बात है, राइट। तो ट्रिक कैसे है, हज चले जाओ वसीम भाई, मुसलमान हैं आप, बोलिए जाएंगे, ठीक है। अगेन, हज चले जाओ वसीम भाई, मुसलमान हैं आप, बोलिए जाएंगे। अब इससे कैसे रिलेट हुआ? H stands for Hasting, C stands for Cornwallis, J stands for John, W stands for Wellesley, B stands for Barlow, M stands for Minto, H stands for Hasting, A stands for Amherst, B stands for Bentinck. ठीक है, आगे बेंटिक भैया, बताया था ना तुम्हें, टिक बेंटिक सब कुछ सही करते हैं, आगे यहाँ पे। चलिए दोबारा से हज से हम किसको याद रख सकते हैं, वॉरेन हेस्टिंग को याद रख सकते हैं, जिनका टेन्योर कितना था, तो 1772 से लेके 1785। देखिए टेन्योर भी याद रखिए, क्योंकि कई बार पता है क्या होता है, क्वेश्चन ना वो आपको टाइम पीरियड के बेसिस पे दे देंगे। वो क्या देंगे, ये जो इंसिडेंट हुआ है ये 1773 में है, बताइए किस गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के अंडर हुआ है। अब एकदम से क्या पता आपको इंसिडेंट ना क्लिक करें, है ना, तो आप क्या कर, क्या करोगे, तो टेन्योर याद करोगे कि अच्छा 1773 की बात है तो कहीं ना कहीं वॉरेन हेस्टिंग की बात हो रही है, ठीक है। जैसे ही वॉरेन हेस्टिंग दिमाग में आएगा वैसे ही वॉरेन हेस्टिंग को टिक करके आप आगे बढ़ जाओगे, ठीक है। तो टेन्योर याद रखना is also important, okay. Next, C से क्या पढ़ते हैं हम, कॉर्नवालिस पढ़ते हैं, जिनका टेन्योर क्या है 1786 से लेके 1793। थर्ड, हम जाओ से किसको पढ़ते हैं, सर जॉर्ज शोर को पढ़ लेते हैं, जिनका टेन्योर 1793 से लेके 1798 होता है। नेक्स्ट वसीम, वसीम से हम क्या पढ़ते हैं, लॉर्ड वेल्सले पढ़ते हैं, जिनका टेन्योर 1798 से लेके 1805 होता है। देन भाई बी से हम क्या पढ़ते हैं, सर जॉर्ज बार्लो पढ़ते हैं, जिनका टेन्योर 1805 से लेके 1807 होता है। देन मुसलमान से हम क्या पढ़ते हैं, लॉर्ड मिंटो पढ़ते हैं, जिनका टाइम पीरियड 1807 से लेके 1813 हो जाता है। नेक्स्ट एच से हम क्या पढ़ते हैं, लॉर्ड हेस्टिंग पढ़ते हैं, ठीक है, जिनका टेन्योर 1813 से लेकर 23 हो जाता है। नेक्स्ट हम लॉर्ड एमरेस्ट पढ़ते हैं, जिनका टेन्योर 1823 से लेकर 28 हो जाता है। नेक्स्ट बी से हम लॉर्ड विलियम बेंटिक पढ़ते हैं, जिनका टेन्योर आपका 1828 से लेकर 1835 हो जाता है। ठीक है, क्लियर। इन सारे ही टेन्योर्स को आपको याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इन सारे ही आपके इन Governor General of Bengal के सीरीज को याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। You can not take any chance, ठीक है। क्वेश्चंस डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं, so you have to be prepared for those direct questions as well. क्योंकि कई बार होता है ना कि आप लोग एडवांस की तैयारी कर लोगे, ठीक है, आप लोग एडवांस की तैयारी कर लोगे, आप लोग सब पढ़ लोगे, बट जब आप ज़्यादा एडवांस की तैयारी करते हो ना तो आप बेसिक भूल जाते हो, बेसिक को थोड़ा सा, अ, ब्रश अप करना भूल जाते हो, ठीक है, बेसिक पे ध्यान देना भूल जाते हो, जो प्रॉब्लम क्रिएट करती है। सो इट्स बेटर पहले अपना अच्छा सा बेसिक रिवाइज कर लो, उसके बाद ही सोचना कि हाँ मुझे अब एडवांस करना है, ठीक है, क्लियर। चलिए हो जाएगी ये ट्रिक याद, आई होप बिल्कुल हो जाएगी, आई होप ये सारी चीजें भी फटाफट से आपको याद हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। हाँ जी, सबसे पहले किसकी बात करेंगे? वॉरेन हेस्टिंग जी की बात करेंगे हम लोग। वॉरेन हेस्टिंग कौन थे? First governor general of Bengal. किसके अंदर बने हैं? तो आपके रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अंदर ये क्या बने हैं? First governor general of Bengal, ठीक है। अगर मैं बात करती हूँ, ये चीज साथ ही लिख रही हूँ, बिफोर दिस तो ये क्या थे आपके? लास्ट गवर्नर ऑफ बंगाल, ठीक है, ये लास्ट गवर्नर ऑफ बंगाल थे, तभी इनके टाइम पे रेगुलेटिंग एक्ट आ गया और ये एकदम से प्रमोट हो गए। चलिए बिल्कुल सही। इन्होंने क्या किया था? End of dual system of administration, बिल्कुल सही। वो जो हमारा डिजास्टर नहीं था, बता देती हूँ आपको क्या था डुअल सिस्टम गवर्नमेंट। देखो डुअल सिस्टम गवर्नमेंट में हमने क्या पढ़ा? टू गवर्नमेंट्स थी, ठीक है, एक थे आपके ब्रिटिशर्स और दूसरे थे आपके नवाब। अब देखो होता क्या है, ये डुअल सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन लेके पता है ये लोग कहाँ पे आते हैं? बंगाल में आते हैं, क्योंकि बंगाल तो इनका जिगर का टुकड़ा था डे वन से। ट्रेड बंगाल में, कॉन्क्वेस्ट बंगाल में, बैटल बंगाल के लिए, सिस्टम बंगाल में, रेवेन्यू सिस्टम बंगाल में, सब बंगाल में, ठीक है। दीवानी राइट बंगाल का, निजामत राइट बंगाल का, सब बंगाल का। चलो अब होता क्या है, ये जो डुअल सिस्टम है बंगाल में लेके आते हैं, और इस डुअल सिस्टम से होता क्या है कि अब बंगाल में दो गवर्नमेंट थी, एक गवर्नमेंट हो गई थी आपके ब्रिटिशर्स की, एक गवर्नमेंट हो गई थी आपके नवाब्स की। बट इन दोनों ही गवर्नमेंट्स ने क्या किया, सिर्फ पावर को एंजॉय किया। क्या किया? सिर्फ पावर को एंजॉय किया, राइट। पावर को एंजॉय करने का मतलब क्या हो जाता है कि इन्होंने आपका रिस्पॉन्सिबिलिटीज को इग्नोर कर दिया। इन्होंने पावर एंजॉय की, रिस्पॉन्सिबिलिटीज को इग्नोर कर दिया। अब रिस्पॉन्सिबिलिटीज इग्नोर करने का मतलब क्या हो जाता है कि बंगाल के जो सिटीजन्स थे ना, उनकी कुछ नीड्स थी और ये उन नीड्स को सेटिस्फाई नहीं कर पाए, उन डिमांड्स को पूरी नहीं कर पाए, कुछ पॉलिसीज लानी थी वो पॉलिसीज नहीं ला पाए, जिससे क्या होता है ये डुअल सिस्टम बहुत बड़ा डिजास्टर क्रिएट होता है। ठीक है, डुअल सिस्टम डिजास्टर क्रिएट होता है और सोने पे सुहागा करने के लिए 1770 में फेमाइन आ जाता है, राइट। और देखिए फेमाइन का मतलब क्या होता है, सूखा, बाढ़, भुखमरी एक तरीके से। तो वॉरेन हेस्टिंग डिसाइड करते हैं 1772 में कि मैं क्या कर दूंगा, इस जो डुअल सिस्टम ऑफ, uh, एडमिनिस्ट्रेशन है या डुअल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है बंगाल की, उसको खत्म कर दूंगा, विच वाज समवेयर नीडेड। देखो अगर ये चीज़ खत्म नहीं होती तो देखो बंगाल में दो गवर्नमेंट रहती, ठीक है, और बंगाल की बुरी हालत हो जाती है। ठीक है, एक चीज़ और याद रखिएगा, जो आपकी बैटल्स हुई थी वो पता है क्यों हुई थी, क्योंकि बंगाल जो है ना वो ना 60% ऑफ एशिया का ट्रेड कर रहा था, एंड जब ये डुअल गवर्नमेंट सिस्टम आई ना तो जो बंगाल है ना उसी की इकोनॉमी कोलैप्स कर गई। अरे जो एक टाइम पे सबसे अमीर था उसको गरीब बना दिया, किसने? इसी डुअल सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ने। तभी वॉरेन हेस्टिंग एक डिसीजन लेते हैं कि ये जो आपका डुअल सिस्टम है, जो डुअल गवर्नमेंट है, इसको हम क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे, इसको हम बंद कर देंगे, बिकॉज यही जो है आपका सबसे अच्छा डिसीजन रहेगा। देन रेगुलेटिंग एक्ट आया। सबसे पहले रेगुलेटिंग एक्ट में हम क्या पढ़ते हैं कि पोस्ट अपग्रेड करी गई। ठीक है, सबसे पहले चीज हम क्या पढ़ते हैं, सॉरी, सबसे पहले हम चीज क्या पढ़ लेते हैं आपकी कि पोस्ट अपग्रेड कर दी गई। चलो दूसरी चीज हम क्या पढ़ते हैं कि इन्होंने यहाँ पे क्या ले आए ये लोग, सेकेंड चीज जो आपकी थी दैट इज इन्होंने सोचा कि अब हम यहाँ क्या इस्टेब्लिश कर लेंगे, पार्लियामेंट्री जो सिस्टम है या फिर मैं गवर्नमेंट भी बोल सकती हूँ, सिस्टम भी बोल सकती हूँ, उसको एस्टैब्लिश करेंगे। पहली चीज। दूसरी चीज, थर्ड इन्होंने कहा कि अब हम क्या इस्टेब्लिश करेंगे, सुप्रीम कोर्ट इस्टेब्लिश करेंगे। देखो अगर मैं सुप्रीम कोर्ट को इजी वर्ड में लिखूं तो यहाँ पे मैं जुडिशियल लिख सकती हूँ, ठीक है, कि इन्होंने डिसाइड किया 1773 में कि अब हम पोस्ट अपग्रेड कर देंगे, एक पार्लियामेंट सिस्टम बनाएंगे। पार्लियामेंट सिस्टम का मतलब होता है एक तरीके की लोकसभा होगी और एक सभा की, एक टाइप की राज्यसभा होगी, और इन दोनों को मिलके हमारे क्या बनती है, गवर्नमेंट बनती है। तो इन्होंने डिसाइड किया था कि हम क्या करेंगे, एक तरीके से इंडिया में अब गवर्नमेंट इस्टेब्लिश करेंगे। गवर्नमेंट एस्टैब्लिश क्यों होती है कि उस जगह के पॉलिसीज बनाया जाए, रूल्स एंड रेगुलेशन बनाया जाए, लोगों को अच्छी तरह जाना जाए, लोगों को समझा जाए, ठीक है। और जितनी अच्छी तरह गवर्नमेंट समझ लेती है उतना अच्छी वो कंट्री आपकी ग्रो करती है बेसिकली, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देखने को मिलता है कि वो पार्लियामेंट्री सिस्टम बनाने के बारे में सोचते हैं। देन वो सोचते हैं कि अब हम सुप्रीम कोर्ट भी इस्टेब्लिश करेंगे, कि हम जुडिशरी में भी कदम रखेंगे, हम न्याय भी करेंगे, हम सरकार भी बनाएंगे, हम न्याय भी करेंगे, सब कुछ ही हम करेंगे, ठीक है। और उसके साथ साथ ये पोस्ट भी अपग्रेड कर देते हैं। उसी के तहत जो है Warren Hastings supreme court establish कर देते हैं कैलकाटा में, क्योंकि आपके रेगुलेटिंग एक्ट में बोला गया था, तो इट्स क्वाइट ऑब्वियस कि उनको ऐसा करना ही था, राइट। उसके बाद वो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल भी इस्टेब्लिश करते हैं। Now Asiatic society of Bengal था क्या? मेजरली एक ऐसी सोसाइटी जहाँ पे हमें जो एशियंस थे, एशियन में कैसे ट्रेड होता है, इंडस्ट्री कैसे होती है, उसके बारे में थोड़ी सी नॉलेज दी जाती थी, राइट। तो इन्होंने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल भी स्टैब्लिश की थी। इन्हीं के टाइम पे फर्स्ट आपकी क्या हुई थी, एंग्लो मराठा वॉर हुई थी, यानी ब्रिटिशर्स और मराठास की पहला जो युद्ध हुआ था वो भी वॉरेन हेस्टिंग के टाइम पे हुआ था, जो एक समझौते के दौर एक समझौते के दौरान खत्म कर दिया गया था, जिसका नाम था ट्रीटी ऑफ सलबाई। नेक्स्ट इन्हीं के टाइम पे क्या हुई थी, फर्स्ट इंग्लिश ट्रांसलेशन हुई थी किसकी, भगवत गीता की, ठीक है। आपको पता है भगवत गीता, ठीक है, तो वो संस्कृत में है, ठीक है, आजकल हिंदी में भी है, ठीक है। तो जो इंग्लिश ट्रांसलेशन की गई थी वो आपके वॉरेन हेस्टिंग के टाइम पे ही की गई थी, ठीक है। उसके बाद रेगुलेटिंग एक्ट के अलावा इनके टाइम पे आता है पिट्स एक्ट। अब पिट्स एक्ट क्या था? पिट्स एक्ट एक तरीके से रेक्टिफाई करने वाला एक्ट था। पिट्स एक्ट में ये कहा गया कि जो जो मिस्टेक्स हमारी रेगुलेटिंग एक्ट में हुई है, ठीक है, वो वो मिस्टेक्स हम पिट्स एक्ट में रेक्टिफाई करेंगे। अब मिस्टेक्स का मतलब क्या, रेगुलेटिंग एक्ट ऐसा एक्ट था जो डायरेक्ट क्वीन से आता है, बट उसको ऐसा ट्रीट नहीं करा गया, तो पिट्स एक्ट में कहा गया कि उसको ऐसे ट्रीट करना है, ठीक है। तो आपके जो जो मिस्टेक्स किसमें कंसीडर की गई थी, रेगुलेटिंग एक्ट में कंसीडर की थी, उन सारी मिस्टेक्स को रेक्टिफाई करने के लिए क्या आया था, आपका पिट्स इंडिया एक्ट आया था। पिट्स इंडिया एक्ट को हम ईस्ट इंडिया कंपनी एक्ट भी बोलते हैं, ये भी याद रखिएगा, East India Company Act of 1784, ठीक है। Clear, clear with Warren Hasting. चलिए फिर आगे बढ़ जाते हैं फटाफट से। नेक्स्ट आते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस, जो क्या आता है आपके second governor general of your Bengal. सबसे पहले क्या आते हैं, एपिलेट कोर्ट एस्टैब्लिश करते हैं एंड लोअर ग्रेड कोर्ट, यानी लोअर ग्रेड कोर्ट का मतलब होता है आज के टाइम के सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स, ठीक है, इन्होंने आज के टाइम पे सब ऑर्डिनेट जो कोर्ट्स है वो इस्टेब्लिश किए थे। एपिलेट कोर्ट्स का मतलब क्या होता है? एपिलेट टर्म का मतलब होता है, जैसे आज के तौर पे बताऊँ मैं, हमारे पास तीन कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और आपका सबॉर्डिनेट कोर्ट। यही बात है, इसको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट लिख लो, it will easy for you to understand, right. चलिए, अब होता क्या है, एपिलेट कोर्ट का मतलब है कि अगर आपने कोई भी केस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अपील किया है, ठीक है, और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने उसका कोई भी क्या दे दिया है, आंसर दे दिया है, ठीक है, and you are not happy with that answer, तो आप कहाँ पे अपील कर सकते हैं, हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं। फिर जब आप हाई कोर्ट में गए, आपने केस लड़ा, फिर उन्होंने एक आपको आंसर दे दिया, एक रिजल्ट दे दिया, and if you are not happy तो you can go to supreme court, ठीक है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा, उस केस पे दोबारा सुनवाई करेगा, उस केस को दोबारा लड़ेगा और फिर वो एक अपना क्या दे देगा, आंसर दे देगा, राइट right? तो ये जो एपिलेट कोर्ट का सिस्टम था कि हाँ, अगर आपको लोअर में सेटिस्फैक्शन आंसर नहीं मिल रहा है तो आप हायर में जाइए, उसमें सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रहा है तो उससे हायर में जाइए, ये जो प्रोसेस था ये कौन लेके आए थे, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है वो लेके आए थे, ठीक है। और इसी के तहत उन्होंने सबॉर्डिनेट कोर्ट जो है, एक जो टर्म होती है या हम कह सकते हैं जो सबॉर्डिनेट कोर्ट एक एज अ बिल्डिंग था, उसके डिपार्टमेंट जो है इन्होंने एस्टैब्लिश किए थे। क्योंकि अगर मैं आपकी बात करूँ ना तो ये जो सबॉर्डिनेट कोर्ट है ना, this is further divided into three parts, ठीक है। पहला तो आपको वही हो जाता है सिविल कोर्ट, दूसरा हो जाता है क्रिमिनल कोर्ट और थर्ड हो जाता है रेवेन्यू कोर्ट, ठीक है। तो ये जो सबॉर्डिनेट कोर्ट था ना, ये भी कहीं ना कहीं अपने में ही थोड़ा सा क्या था, डिवाइडेड था। तो ये चीज कौन लेके आया था, आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस लेके आए थे। उसके बाद लॉर्ड वॉर्ड, जो आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस है, इन्होंने संस्कृत कॉलेज की स्थापना भी की थी, ठीक है। उसके बाद इनके टाइम पे एंग्लो मैसूर वॉर हुई थी, जो एक ट्रीटी अगेन एक समझे समझौते के तौर पे खत्म की गई थी। समझौते का नाम क्या था, तो दैट इज श्रीरंगपटना, ठीक है। Then he introduced your permanent settlement. Now this point is really important. Permanent settlement था क्या, मैं आपको यहाँ पे भी फटाफट बता देती हूँ। परमानेंट सेटलमेंट का मतलब होता है जमींदार सिस्टम। जमींदार सिस्टम का मतलब होता है ईस्ट इंडिया कंपनी होगी, ईस्ट इंडिया कंपनी के नीचे कौन होगा, जमींदार होगा, जमींदार के नीचे कौन होगा, फार्मर्स होगा। ये एक क्या था आपका रेवेन्यू सिस्टम था। अब रेवेन्यू सिस्टम का मतलब क्या होता है कि फार्मर्स जो है रेवेन्यू जमींदार को देंगे, जमींदार जो है रेवेन्यू ईस्ट इंडिया कंपनी को देगा। अब इसमें पोर्शंस कैसे डिवाइडेड है, टेंथ बाई इलेवेंथ तो कंपनी का था और वन बाई इलेवेंथ आपका जमींदार का था।
ठीक है, कहीं ना कहीं ये जो सिस्टम था इतना अच्छा नहीं कंसीडर किया गया था, ठीक है, क्योंकि इस सिस्टम में क्या थे, बहुत सारे आपके फ्लॉज थे, ठीक है, बहुत सारे मतलब गलतियां थी जो इसको ठीक करने के लिए मानी गई थी, ठीक है। ये था आपका परमानेंट सेटलमेंट। लेके कौन आए थे? आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस जी लेके आए थे। उसके बाद आते हैं सिविल सर्विसेज। भाई जिस एग्जाम से ना हर एक एस्पिरेंट डरता है, it it and it's true that exam जिससे हर एक एस्पिरेंट के आंसू निकल जाते हैं, ठीक है, कौन सा आपका यूपीएससी, वो कौन लेके आए थे? अगेन वो एक ब्रिटिशर लेके आया था, जिस ब्रिटिशर का नाम क्या था? Lord Cornwallis. Who was Lord Cornwallis? तो he was your governor general of Bengal, right? That's why इनको क्या बोला जाता है, he is known as the father of civil services in India. अगर मैं सिविल सर्विसेज का एक आपको ब्रीफ दे दूं तो सिविल सर्विसेज ना इनिशियली पहले तो इन्होंने इंग्लैंड में शुरू की थी, ठीक है। फिर इन्होंने कहा कि जब इंग्लैंड में ये जो सिस्टम है ये बहुत ज़्यादा फ्लरिश हो रहा है, बिकॉज हम वहाँ पे गवर्न कर रहे हैं चीज़ें, तो प्रोबेबली इंडिया में भी फ्लरिश होगा। और फ्लरिश छोड़िए, देखिए आज के टाइम पे यूपीएससी जो है it's a privilege for us, right? UPSC हमारा एक तरह से प्रिविलेज है। तो ये चीज़ जो है कौन लेके आए थे? ब्रिटिशर लेके आए थे, अच्छी तरह याद रखिएगा, ठीक है, जिनका नाम था कॉर्नवालिस, उनको तभी एक टाइटल दिया गया that is father of civil services in India, ठीक है। फिर he was the first person to codify law. Now this is really important to understand what is codify of, uh, of law. चलिए लेट्स टेक एन एग्जांपल, ठीक है, एक नाम ले लेते हैं अमन और एक नाम ले लेते हैं गीता। चलो दो लोग ले लिए, अमन और गीता। अब अमन जो है मान लो वो किसका मतलब किसका एक प्रोमिनेंट अथॉरिटी है उसके पास, तो उसके पास ना एडमिनिस्ट्रेशन की है, ठीक है। गीता कहाँ पे बैठी है? तो गीता जुडिशरी में बैठी। अब होता क्या है कि दोनों ही किस पे जा रहे हैं, वॉक करने जा रहे हैं, ठीक है। इसको ना दो लोग लड़ते हुए मिलते हैं, तो ये ना उनकी सुलह कराने बैठ जाता है कि अरे भाई तू ऐसे मत लड़, तेरी गलती है उसकी गलती है, सुलह कराने बैठ जाता है। और ये जब वॉक पे जाती है ना तो इसका पार्क, जो इस पार्क में जाती है ना वो बहुत ज्यादा गंदा होता है, उसको क्लीन करना होता है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, क्लीन कराने बैठ जाती है। अब एक बात बताओ, एडमिनिस्ट्रेशन का काम है क्लीनलीनेस का ध्यान रखना और जुडिशरी का काम है न्याय देना, ठीक है। तो ये जो आपकी पावर्स होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, इसको बाइफरगेट किसने किया कि भाई जुडिशरी का काम है न्याय देना, चाहे वो कहीं पे भी हो तो वो गीता ही न्याय देगी, तू नहीं दे सकता, ठीक है। और तेरा काम है सफाई कराना, चाहे वो कहीं की भी सफाई हो, गीता क्यों करवाए, तू ही करवाएगी, ठीक है। तो ही वाज दैट पर्सन जिसने बताया था कि जो आपकी जॉब प्रोफाइल है उसी के अकॉर्डिंग क्या होती हैं आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, ड्यूटीज होते हैं जो आपको परफॉर्म करने पड़ते हैं। वो जो चीज थी वो इन्होंने ही कोडिफाई की, राइट। अगेन आई होप आपको ये चीज अच्छी तरह समझ आ गई होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर।
नेक्स्ट आ जाते हैं आपके sir John Shore. Sir John Shore का बहुत छोटा सा ही टेन्योर हमें देखने को मिलता है आपका। इन्होंने क्या अपनाई थी, पॉलिसी ऑफ नॉन इंटरवेंशन अपनाई थी, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं what is policy of non intervention, तो इसका मतलब होता है कि देखो अमन है और श्याम है, बेस्ट फ्रेंड है, ये दोनों क्या कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं, ठीक है, मरने दो, लड़ने दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। वहां भी दो लोगों का एक्सीडेंट हो गया है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, वहां भी कोई इंडस्ट्री में आग लग गई, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब इन्होंने एक ऐसी पॉलिसी अपनाई कि देखिए जहां पे जो हो रहा है उसको होने दो, आई विल नॉट इंटरफेयर, जिसको जो करना है करो, मुझसे बात मत करो, ठीक है। जो एक तरह से ये भी रिप्रेजेंट करता है that he was very much coward, ठीक है, जिस वजह से वो इन चीजों में पार्ट लेने से बहुत ज्यादा घबराते भी थे, ठीक है। नेक्स्ट क्या था आपका, बैटल ऑफ खारदा भी इन्हीं के टाइम पे हुई थी। फिर आता है चार्टर एक्ट 1793। Now to understand charter act हमें ना थोड़ा सा एक डिफरेंस समझ लेते हैं पहले, what is regulating act and what is charter. देखो रेगुलेटिंग एक्ट का मतलब होता है जो डायरेक्ट क्वीन ने भेजा है, जिसमें हमने कोई चेंज नहीं किया है, ठीक है। चार्टर एक्ट होता है जो भेजा तो क्वीन नहीं है, लेकिन उसमें हमने क्या कर दिया है, कोई चेंज कर दिया है, ठीक है। नो चेंज का मतलब रेगुलेटिंग एक्ट, विद चेंज का मतलब चार्टर एक्ट। रेगुलेटिंग एक्ट पीछे देख लिया 1773, कोई चेंज नहीं था, सुप्रीम कोर्ट भी स्टैब्लिश हो गया था, पार्लियामेंट्री सिस्टम भी स्टैब्लिश करने के बाद चल रही है, ठीक है, और आपकी जो पोस्ट थी वो भी अपग्रेड कर दी गई थी, तो it means regulating act example मिल गया। चार्टर एक्ट जो था पहली बार आया 1793, एंड याद रखिएगा चार्टर एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, यू कैन नॉट स्किप, ठीक है। इसमें इन्होंने क्या एस्टैब्लिश की, ट्रेड मोनोपोली। ट्रेड मोनोपोली का मतलब होता है कि बस हम लोग ही क्या करेंगे, ट्रेड करेंगे, पूरा ये जो इंडिया है ना यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग ही ट्रेड करेंगे। देखो ये जो बाकी पोर्चुगीज थे, डचेस थे, डेन्स थे, ठीक है, इनको हमने भगा दिया, फ्रेंच को भी भगा दिया, ठीक है। अब कौन बचा, हम बचा। ट्रेड कौन करेंगे, हम करेंगे। ये बात किसके टाइम पे कही गई, सर जॉन शोर के टाइम पे कही गई। किसके अंडर कही गई, तो चार्टर एक्ट 1793 के अंडर जो है आपकी ये बात कही गई, राइट। एक और चीज याद रखना, जब हम चार्टर एक्ट की सीरीज देखते हैं तो पता लगता है चार्टर एक्ट ना आफ्टर एवरी ट्वेंटी ईयर्स आया है, तो कभी आपको ईयर्स की सीक्वेंस ना याद रहे तो ना पहला याद रख लेना 1793, ठीक है, पहला याद रख लेना, ठीक है, जिससे आप क्या कर सकते हो, कैलकुलेट करके दूसरा तीसरा चौथा जो है वो आराम से बता सकते हो।
क्लियर है? चलिए अब ट्रेड मोनोपोली का मतलब भी क्लियर है। चलो आगे चलते हैं। एक चीज और याद रखिएगा, किसी भी चीज की हद जो है वो अच्छी नहीं होती, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं तो ट्रेड मोनोपोली यानी ट्रेड की हद होने वाली है, which is somewhere not good. तो प्रोबेबली आगे जाके हमें देखने को मिल सकता है कि मोनोपोली में चेंज आ सकता है। देख लेते हैं। चलिए फिर आते हैं हमारे प्यारे से लॉर्ड वेल्सले। लॉर्ड वेल्सले जी का नाम आप पहले भी सुन चुके होंगे, किसमें? सब्सिडरी अलायंस। अब सब्सिडरी अलायंस एक बार देख लेते हैं क्या था, बिकॉज इट्स इंपॉर्टेंट अगेन। चलो जब मैं सब्सिडरी अलायंस की बात करती हूँ तो सब्सिडरी अलायंस में कहा गया था रेंटेड आर्मी। अब होता क्या था, कोई भी इंडियन रूलर है, ठीक है, उसके पास आर्मी कम है तो वो क्या करता था, आर्मी को रेंट कर लेता था। किन से? ब्रिटिशर्स से। किन से? ब्रिटिशर्स से। जब ब्रिटिशर्स से वो आर्मी रेंट कर लेता था तो इट्स क्वाइट ऑब्वियस कि जो, अ, इंडियन रूलर था उसको उसे पैसे देने पड़ते होंगे, ठीक है। पैसे देने के अलावा उसको सारे सोल्जर्स के, अ, सैलरी देनी पड़ती है, सारे सोल्जर्स को कपड़े जो खरीदने हैं या कहीं पे भी घूमने जाना है वो पैसे देने पड़ते होते थे, ठीक है। और इसमें एक और क्लॉज भी मेंशन किया गया था कि अगर आपके पास इनफ मनी नहीं है टू पे द रेंट और to pay the salary to our soldier, so what you can do, आप जो है अपनी टेरिटरी का एक छोटा-छोटा पोर्शन जो है इन ब्रिटिश सोल्जर्स को दे सकते हैं, ठीक है। अब इनसे क्या होता कि धीरे-धीरे वो जो टेरिटरी थी छोटे-छोटे पीसेस में किसके पास आ जाती, ब्रिटिशर्स सोल्जर्स के पास आ जाती। एंड ब्रिटिशर्स सोल्जर्स में लगा तो पहले ब्रिटिशर्स ही है, इसका मतलब कहीं ना कहीं वो जो अगेन एक टेरिटरी है उसको कौन इनकॉर्पोरेट कर लेता, तो उनको आपके ब्रिटिशर्स जो है वो इनकॉर्पोरेट कर लेते, राइट। ये बात किसमें आई थी, आपके सब्सिडरी अलायंस में आई थी। डिटेल में हम इसको ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, यहाँ पे बस एक क्विक री-, अ, रिव्यू दिया गया था ताकि आप अगर भूल गए हो तो आप उसको फटाफट से याद कर लो, क्योंकि वरना फिर आपको नहीं समझ आएगा कि क्या था सब्सिडरी अलायंस, ठीक है। एंड ये एक ऐसा अलायंस था जिससे देखो बहुत सारे इंडियन रूलर्स की टेरिटरी भी गई, बिल्कुल गई टेरिटरी, एंड उनकी प्रीवेसी भी चली गई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता है फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर जो है लॉर्ड वेल्सले के टाइम पे हुई, जो ट्रीटी ऑफ बेसिन के, अ, मदद से क्या कर दी गई थी, काउंटर कर ली गई थी। देन फिर सेकंड, अ, एंग्लो मराठा वॉर भी इनके टाइम पे हुई थी। Then he establish the Madras presidency. ये आपको अच्छी तरह याद रखना है, क्वेश्चन आ चुका है बहुत बार कि मद्रास प्रेसिडेंसी जो है कि इनके टाइम पे एस्टैब्लिश की गई थी।
अब मद्रास प्रेसिडेंसी का मतलब होता क्या है? देखो आपने बंगाल देखा, बंगाल के साथ इन्होंने कितना बुरा किया। पहले अमीर था, फायदा उठाया, इकोनॉमी कोलैप्स कर दी, ठीक है, फिर उसके पास पहले गवर्नर ऑफ बंगाल बना दिया, फिर अब Governor General of Bengal बना दिया, ठीक है। द रीजन बिहाइंड इनका ओन ग्रीड थी, ठीक है। तो सिमिलरली जैसे इन्होंने बंगाल को कॉन्क्वेस्ट किया, बंगाल पे आए, ठीक है, बंगाल पे अपना हक जमाया, बंगाल पे अपने राइट्स जमाए, सिमिलर काइंड ऑफ प्रोसेस जो है इन्होंने किस पे किया, मद्रास पे किया, ठीक है। एक तरह से पहले इन्होंने बंगाल को हड़पा, फिर उन्होंने मद्रास को हड़पा। तो जो वो मद्रास को हड़पा वो किसके टाइम पे आया, तो that is at the time of Lord Wellesley, ठीक है। एक चीज और, ये स्ट्रॉन्ग वर्ड इसलिए यूज करते हैं ताकि आपके दिमाग में इम्पैक्ट पड़ जाए, तो आप ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स तो बिल्कुल ही ना भूलें, ठीक है। नेक्स्ट आता है, इन्होंने क्या इस्टेब्लिश किया था, फोर्ट विलियम कॉलेज इस्टेब्लिश किया था कलकत्ता में 1800 में, ठीक है। आज भी है फोर्ट विलियम, तो आप जाके देख सकते हैं इफ यू वांट, ठीक है। कब इस्टेब्लिश होता है, 1800 में, और ये बहुत ज्यादा कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट कंसीडर होता है। उसके बाद इन्होंने अपने आप को क्या कहा था, he called himself lion of Bengal, मतलब खुद से ही इन्होंने एक उपाधि ले ली थी कि मेरा नाम क्या है, लायन ऑफ बंगाल है, ठीक है। आज सच इनको ये उपाधि किसी ने दी नहीं थी, ना ही किसी का देने का मन था, बट चलो कोई बात नहीं, अब किसी ने उपाधि ले ली है, गलती से एग्जामिनर पूछ सकता है कि भाई लायन ऑफ बंगाल उपाधि किसने ली थी, तो अब हमने पढ़ लिया है, तो अब हम इसका आंसर जो है इजीली दे सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। चलिए <clears throat> एक्सक्यूज मी, नेक्स्ट आ जाते हैं सर जॉर्ज बार्लो। अब सर जॉर्ज बार्लो कहते हैं he was acting governor general. Acting governor general का मतलब क्या होता है कि जब आपका जो मेन, अ, Governor General है वो, अ, सीट पे आके जब तक नहीं बैठता है तब तक यहाँ पे कोई टेम्परेरी इंसान बैठेगा, ठीक है, और उसी टेम्परेरी इंसान को क्या बोला जाता था, आपका एक्टिंग Governor General बोला गया है। आज भी हम पढ़ते हैं, मान लेते हैं प्रेसिडेंट नहीं है सीट पे, तो जो उसकी सीट पे बैठेगा that is going to be acting president, ठीक है। तो ये चीज़ तो आपकी आज भी हमें कहीं ना कहीं जो है देखने को मिल जाती है, ठीक है। जब तक इसकी वेट कर रहे थे, लॉर्ड मिंटो जी की वेट कर रहे थे। फिर इनके टाइम पे क्या होता है, he diminish the area of British territory because of his passion of economic and retrenchment. इन्होंने अपनी इकोनॉमी बढ़ाने के चक्कर में, अपनी जो फ्लरिशमेंट होती है एम्पायर के करने, एम्पायर को करने के चक्कर में क्या हो जाता है, ये जो है ब्रिटिश टेरिटरी को कोलैप्स करने लग जाते हैं कहीं ना कहीं, या वी कैन से जो ब्रिटिश टेरिटरी है उसको छोटी, अ, करने पे मजबूर कर देते हैं, साइज जो है उसका छोटा करना लग पड़ता है।
फिर इनके टाइम पे क्या होती है, म्यूटिनी ऑफ वेलोर होती है। बहुत बार इसके बारे में क्वेश्चन आ चुका है, I remember. Mutiny of Vellore, पहली बात तो वेलोर आपका कहाँ पे है, तमिलनाडु में है। कब हुई थी, 1806 में हुई थी, ठीक है। अब थोड़ा सा देख लेते हैं म्यूटिनी ऑफ वेलोर हुई क्यों। देखो तमिलनाडु में ना हिंदू लोग भी रहते थे, सिख लोग भी रहते थे और मुस्लिम लोग भी रहते थे, ठीक है। अब हुआ क्या, ब्रिटिशर्स ने कह दिया कि देखिए जो आपके हिंदूज हैं वो ना तिलक नहीं लगाएंगे। अब आपको पता है हिंदू धर्म में तिलक की बहुत मान्यता है, जब भी आप मंदिर जाते हैं तो पंडित जी आपको तिलक लगाते हैं, ठीक है। आप खुद भी अगर हनुमान जी को दर्शन करने जा रहे हैं या फिर शिव जी पे पान चढ़ाने जा रहे हैं, जो भी है, जब भी आप जाते हैं तो आप use to like put a tilak on your forehead, ठीक है, ठीक है, बिकॉज वो क्या शो करता है कि हाँ, एक तो पॉजिटिविटी भी उससे रिफ्लेक्ट होती है, ठीक है, and it's a good habit as well बोला जाता है, ठीक है। तो हिंदूज के लिए तिलक लगाना इज रियली इंपॉर्टेंट, ठीक है, वो बहुत जरूरी है तिलक लगाना। अब सिमिलरली सिख्स के लिए क्या है आपका टर्बन। सिख्स जो है टर्बन पहनते हैं, ठीक है, वो उनके लिए बहुत जरूरी है, उनके प्रेस्टीज के लिए बहुत जरूरी है, तो सिख्स के लिए टर्बन। और मुस्लिम्स की क्या होती है उनकी बियर्ड, यानी हिंदूज के लिए तिलक, सिख्स के लिए टर्बन एंड मुस्लिम्स के जो उनके बियर्ड होती है, दैट इज इंपॉर्टेंट। तो हुआ क्या कि जो तमिलनाडु था, ठीक है, यहाँ जो हम वेल्लोर जगह की बात करते हैं, वहां पे जो ब्रिटिशर्स थे वो हिंदू, मुस्लिम और जो आपके सिख थे उनको ना रोकते थे ये तीनों चीजें करने से, उनको तिलक लगाने से मना करते थे, उनको टर्बन पहनने से मना करते थे, उनको बोलते थे कि तुम अपनी बियर्ड काट लो। तो जिससे क्या हुआ, लोगों को लगने लगा कि यार जो ब्रिटिशर्स है ना वो हमारे धर्म पे आ रहे हैं, हमारे धर्म को डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं, हिंदुइज्म को डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं, सिखिज्म को डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं, इस्लामिज्म को डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो क्या कर देते हैं, एक विद्रोह कर देते हैं, ठीक है। और उसी विद्रोह को कहा जाता है द म्यूटिनी ऑफ वेल्लोर, ठीक है, उसी विद्रोह को क्या कहा जाता है, द म्यूटिनी ऑफ वेल्लोर, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो ये पहला ऐसा इंस्टांस था तो बहुत लार्ज स्केल पे हुआ था, बहुत आ, क्या कहते हैं वायलेंट भी था against your East India Company, because East India Company क्या कर रही है, देखो जब भी भारत में कोई भी हो, not only East India Company, Bharat में जब भी कोई भी धर्म पे आवाज उठाएगा तो इट क्वाइट ऑब्वियस कि उसके अगेंस्ट कुछ ना कुछ एक्शन होगा और वो एक्शन हमेशा वायलेंट ही होगा। ये चीज पास्ट में भी देखी गई है, चाहे हम आपके मेडिवल की बात कर लें, चाहे इसकी बात कर लें, ठीक है, हमें क्या देखने को मिलता है, वायलेंट एक्शन ही देखने को मिलता है। इट मीन्स जब जब रिलीजन पे बात आएगी तब तब वायलेंट एक्शन हमें देखने को मिलेगा, और जब जब एक्शन देखने को मिलेगा तब तब हमारे एग्जाम्स के लिए वो चीज क्या हो जाएगी, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगी। सिंपल, ठीक है।
चलिए क्लियर विद दिस, क्लियर हो गया कि भाई हिंदुज्म पे अत्याचार हो रहा था, सिखिज्म पे, मुस्लिम पे, ठीक है, तमिलनाडु में हो रहा था। तो ये लड़ाई कहाँ की शुरू हो गई? तमिलनाडु में से ही, तमिलनाडु में ही ये जो लड़ाई है आपकी शुरू हो गई थी। चलिए नेक्स्ट आते हैं लॉर्ड मिंटो। देखिए जिनकी आने की वेट हो रही थी, है ना, जिनके आने की वेट हो रही थी, उन्होंने अपने टाइम पे कुछ किया ही नहीं। उनसे ज्यादा तो जो एक्टिंग Governor General थे वो आके कर गए, है ना। चलिए सबसे पहले क्या करते हैं, ये ट्रीटी साइन करते हैं, treaty of Amritsar with Maharaja Ranjit Singh ji in, uh, 1809। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। ट्रीटी ऑफ अमृतसर बहुत बार पूछा गया है कि ट्रीटी ऑफ जो अमृतसर है वो किसके साथ साइन की गई है, ठीक है, और किस किस ने साइन किए। तो लॉर्ड मिंटो जो कौन थे आपके, Governor General of Bengal थे, उन्होंने किसके साथ ट्रीटी साइन करी है, तो उन्होंने महाराजा रंजीत सिंह जी के साथ जो है आपकी ट्रीटी साइन करी, ठीक है। नेक्स्ट अब आ जाता है चार्टर एक्ट 1813। देखिए याद कीजिए, वापस से चलते हैं थोड़ा सा। चार्टर एक्ट 1793 क्या इस्टेब्लिश हुई है? Monopoly of trade. मैंने आपको तब भी कहा था किसी भी चीज की जो हद है ना वो अच्छी नहीं है, ठीक है। इट मीन्स मोनोपोली यानी हद ऑफ ट्रेड भी सही नहीं है। तो चार्टर एक्ट 1793 में ये चीज कही गई कि we are going to establish the monopoly of trade in India and in this charter act ये कहा गया तो हम क्या कर रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं। क्या विड्रॉ कर रहे हैं आपका? मोनोपोली विड्रॉ कर रहे हैं, किससे? ट्रेड से, ठीक है। तो क्या देखने को मिला कि भाई, अ, नाइनटीन, सॉरी, 1793 में हमें देखने को मिलता है कि भाई चार्टर एक्ट के अंदर सबसे पहले मोनोपोली स्टैब्लिश की गई, ट्रेड के अंदर मोनोपोली स्टैब्लिश की गई, ठीक है। एंड जो नेक्स्ट चार्टर एक्ट आया आपका 1813 में, उसमें उसी मोनोपोली को विड्रॉ कर लिया गया, बिकॉज बिल्कुल सही है बात, कोई भी चीज़ हद से जब ज़्यादा होने लग जाती है ना तो वो हार्म करती है आपको, ठीक है। बस इतना ही छोटा सा काम था लॉर्ड मिंटो जी का, जिनके लिए एक्टिंग रखे गए थे। मेरे ख्याल से तो एक्टिंग ने ज़्यादा काम कर दिया उनके टाइम पे, भाई म्यूटिनी हो गई थी, तो that is more important than this, uh, monopoly withdrawal, right. नहीं, दोनों इंपॉर्टेंट है, कंपैरिजन में बोल रही थी मैं, अब पता चले कि उसको याद कर लो इसको भूल जाए, नहीं नहीं नहीं, दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बट कंपैरिजन में यस उनका थोड़ा कार्यकाल ज्यादा हो गया बिकॉज ही वाज एक्टिंग, इनका ज्यादा होना चाहिए था, बट चलो व्हाट एवर। नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे लॉर्ड Hasting, again Lord Hasting जो है इन्होंने क्या अपनाई, again policy of non interference अपनाई। इट मीन्स दो लोग सामने लड़ रहे हैं, लड़ने दो मरने दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। इनके टाइम पे थर्ड आपके एंग्लो मराठा वॉर भी हो गई थी, ठीक है। इनके टाइम पे एबोल्यूशन ऑफ पेशावरीशिप भी हो गई थी। देन इनके टाइम पे क्या हुई थी, एस्टैब्लिशमेंट ऑफ रैयतवारी सिस्टम हुई थी। अब रैयतवारी सिस्टम का मैं आपको ब्रीफ दे देती हूँ। व्हाट वाज रैयतवारी सिस्टम कि देखो जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो डायरेक्ट किससे बात करेगी, फार्मर्स से बात करेगी। फार्मर्स को ही इसमें क्या बोला गया था, आपका रैयत बोला गया था, ठीक है, कि जो भी रेवेन्यू फार्मर्स जनरेट करेंगे वो डायरेक्ट उसको पास ऑन कर देंगे, वो डायरेक्ट आपका पास ऑन हो जाएगा ईस्ट इंडिया कंपनी को, ठीक है। ये बात किसमें कही गई थी, रैयतवारी सिस्टम में कही गई थी। डिटेल में रैयतवारी सिस्टम, जमींदारी सिस्टम और महलवारी सिस्टम हम आपके प्रीवियस लेक्चर में ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। यहाँ पे ये जस्ट पॉइंट आ रहे हैं तो आपको क्विक रिकैप दे रही हूँ ताकि आपको भी रिकॉल हो जाए, राइट। एंड साथ के साथ आपको पॉइंट्स भी याद होते जाए कि अच्छा लॉर्ड हेस्टिंग लेके आए थे, ये लेके आए थे, जो भी बात है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इन मद्रास में ये लेके आए थे लॉर्ड हेस्टिंग, ठीक है, और थॉमस जो मुनरो थे, ठीक है, उनके साथ मिलके लेके आए थे, बॉम्बे में भी लेके आए थे। इनके टाइम पे ही महलवारी सिस्टम भी स्टैब्लिश हुई थी north west provinces and Bombay में। महलवारी सिस्टम का मतलब क्या था कि ईस्ट इंडिया कंपनी होगी, उसके अंदर क्या होगा आपका हेडमैन। हेडमैन का मतलब क्या होता है, जो विलेज का हेड होगा, ठीक है, वो, ठीक है, और वो किससे लेगा, फार्मर से आपका क्या लेगा, रेवेन्यू लेगा। फार्मर्स रेवेन्यू हेडमैन को देंगे, हेडमैन रेवेन्यू किसको देंगे, ईस्ट इंडिया कंपनी को देंगे। ये बात हमने किसमें पढ़ी थी, महलवारी सिस्टम में, ठीक है। तीनों ही सिस्टम हम ऑलरेडी बहुत डिटेल में कवर कर चुके हैं। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं लॉर्ड एमरेस्ट। जब हम लॉर्ड एमरेस्ट की बात करते हैं तो देखिए क्या होता है, इनके टाइम पे एनेक्सेशन हुई थी असम की, जो जो आपकी क्या कहते हैं बर्मा से लोग थे, ठीक है, उन उनके साथ इनकी वॉर भी हुई थी। देन इसके बाद ये म्यूटिनी ऑफ बैरकपुर भी हुई थी। अगेन म्यूटिनी वही बात हो गई कि म्यूटिनी का मतलब क्या होता है, एक तरह से विद्रोह, ठीक है। तो इनके टाइम पे भी विद्रोह हुआ था बैरकपुर में, अगर आपको याद हो तो बैरकपुर के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। दैट बैरकपुर कहाँ पे लाई करता है, मेजरली आपके जो उड़ीसा साइड है वहाँ पे लाई करता है। नेक्स्ट विद दिस चलो we are on the end of our lecture, ठीक है। होप आपको ये जो Governor General of Bengal है ये टॉपिक पसंद आया होगा। अगर आपने एक चीज़ नोटिस की होगी तो इसमें हमने विलियम बेंटिक अभी तक नहीं कवर किया है। द रीज़न बिहाइंड कि जो विलियम बेंटिक है उनके टाइम पे चार्टर एक्ट आ जाता है, राइट, तो वो क्या बन जाते हैं, governor general of your India बन जाते हैं, ठीक है। तो हम उनका जितना भी कार्यकाल होता है या उन्होंने जो भी चीज़ें की होती है वो हम किस में पढ़ते हैं, आपके गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया में पढ़ते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, होप आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। तो thank you everyone and have a really nice day, take care.